नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और पेश है इस वक्त राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में अगले अड़तालीस घंटे बेहद भारी हो सकते हैं। राजस्थान के कई जिलों में मौसम विभाग ने रेड और ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ तथा राजसमंद जिलों में भारी से भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी हुआ है और वहीं पश्चिमी राजस्थान में कुछ जिलों में ऑरेंज अलर्ट है। बांसवाड़ा में बीती रात से बारिश का दौर जारी है। जिले का बेणेश्वर धाम टापू में तब्दील हो गया है। यहाँ सुबह साढ़े आठ बजे तक चौबीस घंटों में लोहारिया में दो सौ नौ मिलीमीटर, बांसवाड़ा में एक सौ पिचासी मिलीमीटर, बुगंडा में एक सौ अड़सठ मिलीमीटर, कुशलगढ़ में एक सौ सैंतीस मिलीमीटर, केसरपुरा में सत्तर मिमी, जगपुरा में उनहत्तर मिमी, घाटोल में छियासठ मिमी बारिश हुई है। कलिंजरा में बहने वाली हिरन नदी भी उफान पर है और सोम, माही और जाखम नदियों का संगम बेणेश्वर धाम टापू बन गया है। सोम और जाखम में पानी की आवक जारी है। राजस्थान को सबसे ज्यादा राजस्व देने वाले विभागों में परिवहन विभाग मुख्य है। राजस्व अर्जन में परिवहन विभाग को राज्य सरकार ने पांचवें नंबर का दर्जा भी दे रखा है और अब वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए परिवहन आयुक्त रवि जैन ने राजस्व अर्जन को लेकर प्रदेश के सभी आर टी ओ और डी टी ओ अधिकारियों को उनके टारगेट भी जारी कर दिए हैं। परिवहन विभाग को इस वित्तीय वर्ष में करीब छह हज़ार करोड़ रुपए का टारगेट दिया गया है और सबसे अधिक टारगेट भी जयपुर आर टी ओ को दिया गया है। जयपुर आर टी ओ को दो हज़ार बीस और इक्कीस के लिए बारह सौ करोड़ रुपए का टारगेट दिया गया है। जोधपुर आर टी ओ को करीब पाँच सौ नवासी करोड़ का टारगेट दिया गया है। इसके बाद अजमेर आर टी ओ को पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ का टारगेट मिला है। उदयपुर आर टी ओ को पाँच सौ अड़तालीस करोड़ का टारगेट तो बीकानेर आर टी ओ को चार सौ पचपन करोड़ रुपए का राजस्व अर्जन करना है। राजस्थान की गहलोत सरकार की महती योजना इंदिरा रसोई का पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की जयंती के उपलक्ष्य में गुरुवार को आनन फानन में उद्घाटन तो हुआ, लेकिन व्यवस्थाओं के अभाव में शुभारंभ के दूसरे दिन शुक्रवार को ही बाड़मेर मुख्यालय पर इंदिरा रसोई योजना ठप होती नजर आई। जरूरतमंद लोग भोजन की जुगत में रसोइयों के बाहर इंतजार करते नजर आए। समय पर इंदिरा रसोई नहीं खुलने के पूरे मामले की भनक जब भाजपा को पड़ी तो उन्होंने बंद पड़ी इंदिरा रसोइयों के बाहर प्रदर्शन करते हुए प्रदेश की गहलोत सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। अस्पताल में रहकर उपचार करने वाले कोविड उन्नीस के बिना लक्षण, बेहद कम लक्षण या मध्यम श्रेणी के मरीजों को अब डिस्चार्ज होने के लिए नेगेटिव रिपोर्ट होने का इंतजार आवश्यकता नहीं है। अस्पताल में रहकर उपचार कराने वाले कोविड उन्नीस के बिना लक्षण, बेहद कम लक्षण या मध्यम श्रेणी के मरीजों को अब डिस्चार्ज होने के लिए नेगेटिव रिपोर्ट इंतजार करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे मरीजों को बिना दूसरी जांच करवाए भी अस्पताल से छुट्टी दी जा सकती है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की एक गाइडलाइन में भर्ती मरीजों को डिस्चार्ज करते समय उक्त प्रावधान शामिल किए गए हैं। इसके अनुसार ऐसे मरीजों को दस दिन के बाद अस्पताल से बिना कोविड की दूसरी जांच की ही छुट्टी दी जा सकती है। हालांकि डिस्चार्ज के बाद उन्हें कम से कम सात दिन होम आइसोलेशन में रहना होगा।
सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल एलिजिबिलिटी एंट्रेंस टेस्ट दो हज़ार बीस के आयोजन का रास्ता साफ कर दिया है। परीक्षा का आयोजन तेरह सितंबर को किया जाएगा और वहीं ये परीक्षा कोरोना संकट में आयोजित की जा रही है। ऐसे में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने एक विस्तृत प्रोटोकॉल बनाया है कि किस तरीके से परीक्षा आयोजित की जाए, जिसमें सुरक्षा और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। बता दें कि इस परीक्षा में लगभग पंद्रह लाख छात्र भाग ले रहे हैं। कोरोना वायरस के कारण इस बात का खास ध्यान रखा जा रहा है कि छात्र एक साथ परीक्षा केंद्र पर न पहुंचे ताकि भीड़ से बचा जा सके। मदद के बहाने अक्सर लोग उन्हीं ठगी का शिकार बनाते हैं। राजस्थान के चूरू जिले में पुलिस ने ऐसे ही ठग को गिरफ्तार किया है जो ए टी एम कार्ड का क्लोन बनाकर बैंक खातों से रुपए निकालकर ठगी की वारदात को अंजाम देता था। चूरू जिले के रतन नगर पुलिस ने उसे रंगे हाथों गिरफ्तार किया। आरोपी के कब्जे से पुलिस ने नौ फर्जी ए टी एम और क्लोनिंग मशीन जब्त की है। शातिर आरोपी सत्यवान हरियाणा का रहने वाला है। गिरफ्तार आरोपी को कोर्ट में पेश किया गया, जहां कोर्ट ने आरोपी को दो दिन के लिए पुलिस रिमांड पर भेजा है। राजस्थान के चूरू जिले के आर पी एफ पुलिस ने शातिर चोर गिरोह का पर्दाफाश किया। पुलिस ने ऐसे तार चोर गिरोह का पर्दाफाश किया है जो रेलवे की ओर से किए जा रहे विद्युतीकरण कार्य के दौरान तांबे के तार चोरी की वारदात को बिना जान की परवाह किए अंजाम दे रहा था। बताया जा रहा है कि पुलिस ने शहर की पूनिया कॉलोनी के पास से तीन शातिर चोरों को घेराबंदी कर गिरफ्तार किया है। शातिर बलवीर, अंकित और सुनील राव के कब्जे से पुलिस ने तार काटने की आरी, बाइक और चोरी किया गया तार भी बरामद किया है। सूर्यनगरी जोधपुर में शनिवार को आयोजित लोक अदालत में एक रोचक मामला सामने आया। तेरह साल पहले जोधपुर के एक युवक ने अजमेर की एक युवती से शादी की थी, लेकिन शादी के सात साल बाद पारिवारिक कलह के कारण यह युवक किन्नर बन गया। किन्नर बनने की पत्नी को भनक तक नहीं लग पाई और बाद में जब उसे पता चला तो विवाद बढ़ गया और युवक ने तलाक की अर्जी लगा दी। कोर्ट में दोनों के बीच पांच साल से विवाद चल रहा है। आखिरकार शनिवार को जोधपुर में आयोजित लोक अदालत में दोनों आपसी से सहमति से तलाक लेने के लिए राजी हो गए। देश में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामले पर सी एम की हिदायत के बाद शुक्रवार को जयपुर के संभागीय आयुक्त सोमनाथ मिश्रा और आई जी एस सेंगिथर ने सीकर में पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों की मीटिंग ली। इससे पहले कलेक्ट्रेट परिसर के निरीक्षण में संभागीय आयुक्त मिश्रा ने ए डी एम, एस डी एम सहित कई अफसरों को फटकार लगाई। एस डी एम गरिमा लाटा संभागीय आयुक्त को सीकर तहसील के गांवों की संख्या नहीं बता पाई और वहीं कलेक्ट्रेट परिसर में फैले कीचड़, गंदगी और जल भराव को देखकर संभागीय आयुक्त उखड़ आए। उन्होंने एस डी एम जयप्रकाश नारायण से सवाल किया कि कलेक्ट्रेट में ऐसे हालात हैं तो बाहर क्या होगा।
जयपुर जिले के दूदू कस्बे में शनिवार को एक महिला को दस लाख के ज्वेलरी के साथ गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने करीब तेईस साल पहले हुए एक चोरी के मामले में महिला को गिरफ्तार किया और उसके पास से सोने और चांदी के आभूषण बरामद किए। जिस घर से चोरी हुई आरोपी महिला उसी घर की बहू है। उससे पूछताछ के दौरान अपना गुनाह कबूल किया। फिलहाल महिला को गिरफ्तार कर लिया गया है। उदयपुर के कब मदार गांव में एक विशालकाय अजगर शिकार निकलने के बाद कुएं में गिर गया। अजगर को वाइल्ड एनिमल रेस्क्यू सेंटर की टीम ने अपनी जान जोखिम में डालकर बाहर निकाला। अजमेर के गांव के कुएं में होने की सूचना पर आसपास के लोग मौके पर जमा हो गए और वहीं ग्रामीणों की सूचना पर वाइल्ड एनिमल रेस्क्यू समिति के सदस्यों की टीम मौके पर पहुंची। इस दौरान बिना मुंडेर के बने कुएं में अजगर को देख उनके भी होश उड़ गए, क्योंकि यह अजगर करीब तीस से चालीस फीट गहरे कुएं में अपनी मौत से जंग लड़ रहा था। टीम के सदस्यों ने अपने दृढ़ संकल्प और सूझबूझ का परिचय देते हुए रस्सी के सहारे कुएं में उतरकर अजगर का रेस्क्यू किया। अलवर जिले में मानसून के दौरान प्रदूषण अपने न्यूनतम स्तर पर है। अलवर और भिवाड़ी शहर की आबो हवा लॉकडाउन के बाद से साफ बनी हुई है। अब मानसून में इसमें और भी सुधार आया है। गत वर्ष के मुकाबले जिले में प्रदूषण का स्तर आधा है। देश भर में प्रदूषण के मामले में अग्रणी माने जाने वाले भिवाड़ी शहर की हवा में भी पी एम टू पॉइंट फाइव का स्तर औसत पच्चीस बना हुआ है और वहीं अलवर शहर में देखें तो यह बीस है। और वहीं पिछले साल के आंकड़े देखें तो भिवाड़ी में इन दिनों पी एम टू पॉइंट पाँच का स्तर औसतन चालीस के आसपास था। डूंगरपुर जिले में शनिवार को पुलिस की स्पेशल टीम ने अवैध शराब से भरी दो गाड़ियों को जब्त किया। इनमें से करीब चालीस कार्टन शराब पकड़ी गई और साथ ही चार तस्करों को भी गिरफ्तार किया। पुलिस ने बताया कि मुखबिर के जरिए सूचना मिली थी कि छोटी कारों में अवैध तरीके से शराब की तस्करी की जा रही है। इसके बाद पुलिस ने कोतवाली थाने के राजपुरा घाटी में नाकाबंदी की। पुलिस ने बताया कि नाकाबंदी के दौरान पहले एक स्विफ्ट कार को पुलिस ने रोका। उसे देखकर पीछे आ रही एक दूसरी कार मुड़कर भागने का प्रयास करने लगी। उसका पीछा कर सतीरामपुरा गांव के पास पकड़ा गया। पुलिस ने दोनों कारों से चालीस कार्टन अवैध शराब बरामद की। राजस्थान के उच्च शिक्षा मंत्री भंवर सिंह भाटी का कहना है कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया में राजनीतिक दलों की अहम भूमिका है और उनके द्वारा देश और राज्य की सरकारों का संचालन किया जाता है। देश की वर्तमान परिस्थितियों में दल बदल विरोधी कानून का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है, क्योंकि धन बल, सत्ता बल और संवैधानिक एजेंसियों का डर दिखाकर राज्य सरकारें गिराने और बनाने का कार्य किया जा रहा है। जनादेश का खुलेआम अनादर हो रहा है। भारत रत्न स्वर्गीय राजीव गांधी की दल बदल विरोधी कानून बनाने में अहम भूमिका थी। आयोजित वेबिनार में उनका कहना था कि राजीव गांधी के प्रधानमंत्री काल में सन उन्नीस सौ पिचासी में संविधान के बावनवें संशोधन द्वारा दल बदल विरोधी कानून लाया गया। विधायकों एवं सांसदों को एक अयोग्य घोषित किए जाने के आधार, दल बदल अधिनियम के अपवाद, स्पीकर के अधिकार आदि मुख्य मुद्दे हैं।
विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक टेड्रोस अधानोम घेब्रेयेसस ने कहा कि कोरोना वायरस महामारी दो साल के अंदर खत्म हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस शुक्रवार को जिनेवा में एक वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए डब्ल्यू एच ओ प्रमुख ने कहा कि उन्नीस सौ अठारह के स्पेनिश फ्लू को दूर होने में दो साल लग गए थे, लेकिन तकनीक में प्रगति कर चुकी वर्तमान दुनिया कोविड नाइन्टीन महामारी को कम समय में रोक सकती है। उन्होंने कहा कि अधिक संपर्क के साथ बेशक वायरस के फैलने का एक बेहतर मौका मिला है। उन्होंने राष्ट्रीय एकता, वैश्विक एकजुटता के महत्व पर बल देते हुए आगे कहा, लेकिन साथ ही हमारे पास इसे रोकने की तकनीक भी है और इसे रोकने के लिए ज्ञान भी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।